और यहां पे तुम्हारा भाई चार के चार बंदों को अपने सस्ते उजी की स्प्रेसे ले जाता है मतलब पहले मुझे लगा था यार दो ही बंदे होंगे भाई दो से ये चार में कब बदले मुझे समझ तक नहीं आया तो भाई लोग कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैक बैक दी वेलकम और सौगत्य आपका एक बिरान न्यू गलत सीन से भरे हुए पबजी दो मुबाईल गेम प्ले वीडियो में मतलब यार ये इंटेंस भी है और गलत सीन भी इसमें दबा दबा के हैं और यार इस गेम में जो ही उजी का स्प्रे पढ़ता है न भाई मज़ा टैप आजाता है बिलकुल मतलब चार बंदे होते हैं मेरे पे गोलिया भी नहीं होती लेकिन तुम्हारा भाई उजी से जुगार लगा लुगा के पेल देगा बंदों को खैर फिलाल तो यार मिल्टी रहरी आ रखे हैं हरा हेलमेट के नाम पे ये सस्ती टोपी और एक सोडगन मिलिये मुझे अभी अभी और इस बंदे को पेलते यार कते ही टाइगर सीरॉफ वाली फिलिंग आगे बिलकुल मज़ा टैप आ गया मतलब पहले मैं इसे दो सोडगन पेलता हूँ कुछ नहीं उखडता मैं बोलता हूँ यार कूट जाओ वैसे भी निहत्ता भग रहा है यार कूट के पेलो इसे और हवा में उद आते आते भाई नौक कर देता हूँ और पेटी बन चुकी है अभी देखो सीन क्या हो रखा है दो स्कॉर्ड उधर की साइड उत्री थी जिदर मैं भग रहा हूँ और एक बंदा मैं इनका पेली चुका हूँ और एक और बंदा दिखता है मुझे सफ़ित कपड़ों में बिलकुल और यहां पे दूजी किल करते ही बंदे की सीधा पेटी बन जाती है तो इसका मतलब भया सीन ये हो रखे कि भाई दो सकॉर्ड उत्री थी यहां पे जहां तक मुझे पता है उनके दो बंदे किसी और ने पेल दिए और दो को मैं पेल चुका हूँ लेकिन अभी वो बंदे बाकी है जो बचिव है यहां पे तो तयार हो जाया और क्यूंकि सांप का चक्कर मुझ से टक्कर होने वाला है अब आपने इच्छादारी सांप सुनाओगा कच्छादारी सांप सुनाओगा ये कट्टा धारी सांप है अब कट्टा धारी सांप अपनी जगह में और हमारे भाई की नसली अंग्रेजी अपनी जगह में यार क्या ही हो गया पता नी खेर अब अन्था मेरे ख्याल से यहीं पे लेटा था उसके बाद उठके भगने की कुसिस की इसने खेर जो भी यार मतलब देखो भाई सांप कई परकार के होते हैं आज मुझे कट्टा धारी सांप भी देखने को मिल ही गया मतलब तरस गया था यार मैं कई दिनों से भाई ग्रोजा धारी सांप M249 UMP वगरा यहीं लेके बैठे पड़े होते थे भाई आज एक नया टैप का मिला कट्टा धारी यार कट्टा धारी सांप बिल्कुल तो इससे थोड़ा बात करने की कोशिश करने के बाद वारता लाप करने की कोशिश करने के बाद उसकी पेटी बना दी क्यूंकि मुझे नहीं पता आप कौन सा धारी सांप होगा वहां पे और फैक्टरी में बंदे गएते तो उन्हें भी देखना है अब दोनों बंदों को थोड़ा थोड़ा गोली पेल चुकाओं में तो या रस कैसे न करें हना अभी देखो मुझे दोई बंदे भगते वे दिखें न वहां पे चार कब हो जाएंगे भाई आपको पता नहीं चलने का क्यूंकि मुझे खुद पता नहीं चलता और ये देखो क्या होता है आगे भगते भगते अब देखो मेरे पे गोली के नाम पे बहुत ही कम बाकी है पांच की गोली लेकिन फिर भी बर्बाद करेंगे अब यहां पे सिर्फ और सिर्फ डैमेज दे दे के मेरी M4 की सारी गोली खतम हो चुकी है और यार उजी की गोली ऐसे खतम होती है ना जैसे हलवाओ लेकिन कोई नियार अब क्या कर सकते हैं जो है उसी से काम चलाएंगे और उजी काफी बढ़िया गन है क्लूज रेंज के लिए और यहां पे तुमारा भाई चार के चार बंदों को अपने सस्ते उजी की स्प्रे से ले जाता है मतलब पहले मुझे लगा था यार दो ही बंदे होंगे भाई दो से ये चार में कब बदले मुझे समस तक नहीं आया और उपर से ये बोट खेर इस बोट को हटाओ यार वहाँ पे दो बंदे थे दो को पेला मैंने देखा एक और बाकी है मैंने बोला यार अब रिलोट कर दया है तो यार सिधा पेटी बनेगी मेरी तो मैंने बोला ऐसी कि तैसी सप्रे ट्रांसफर करते हैं और भाई जोवी गोली बची कुछी थी उससे तीसरा बंदा भी ले गया एकी स्प्रे में और आखरी बंदा सामने से आया और 5-6 पतानी कितनी गोली बाकी थी उजी में उससे भी पेल दिया इसको तो अब भाई लोग यार उजी के लिए इस सस्ते सपरे वगयरा के लिए इस सकौड वाइप के लिए एक लाइक पेलना मत बूलना है यार पेल के रगदो कते नीला टैप कर दो लाइक के बटन को हना क्या पता आपको भी मजा टैप आजा है बिलकुल पेल के रखदो यार लाइक की बटन को नीला टैप कर दो हना और इस बार हाथ मैंने कुछ ज़्यादा जोड से पताक दया लेकिन कोई बात नियार आप अपना अंगूठा या नाक पट को लाइक की बटन पे बस नीला टैप कर दो उसे और उसी के साथ मैं पोचंकी आ चुका हूँ बाकी बंदे ठिलाने अब काफी घंटे गाड़ी चलाने के बाद आखिर कार मुझे बंदों का थोड़ा सा मिलता है कि हाँ भाई यहाँ पे बंदे जिन्दा है तो भाई इतने खुसी मैं मैं गाड़ी पेड़ पे पटक देता हूँ क्यार यहाँ पे बंदे उधर की तरफ गोली गारी चला रहे थे तो देखना है कि भाई सीन क्या चल रहा है और यहाँ पे जो ही बोट फायर होगी ने यार बिलकुल मज़ा टैपा जाएगा मतलब उन लोग को पता होता है कि हम बोट नहीं है फिर भी वो जो खुजिली होत बहुत जरूरी है वो है भाईया धीरच और यार अंगरेजी में क्या बोलते हैं पेशन्ट हाँ अगर आप पेशन्ट नहीं है ना कद्दू भी नहीं कर पाऊ गया बोट फायर तो यहाँ पर मैं बिलकुल चलाता रहता हूं अब यह जो मैंने किया ना यह जो हरकत की यह मै कि वो एक सस्ती गन यानी की UMP चला रहा था कोई भी और गन उती ना मेरे ख्याल से यार मैंने ठिल जाना था यहाँ पे लेकिन अब क्या कर सकते यार देखो बोट फायर से इतना तो हुआ कि वो लोग हमारी तरफ आए और बिलकुल पीक पाक करके नेट कर रहे थे तो दो कर दिये हैं अब एक बचेवे बंदे को पेलना है और यहाँ पे इन तीनों बंदों को पेल दिया जाता है हरा देखो अब बोट फायर से फाइदा यह हुआ कि यह लोग केंपिंग नहीं कर रहे थे क्योंकि अगर देखो हम लोग रस करते यह घर पे कैम्प करते रहते करते रहते बैठे रहते एक जगा और जैसी हम बहार आते यार यह पेल के पेटी बना देते तो हमने बोट फायर की वो लोग देखना है इन्हें पता चल गया कि बोट ना है यहाँ पे कोई ना कोई देने की चीज हाना अगर आपको प्री फायर देना है तो यार जब तक आप प्री फायर वागेरा दोगे ना उजी की गोलिया खतम हो जाएगी मैं मजाक नहीं कर रहा हूं क्योंकि कई बार मैं ठिल गया हूं उजी में क्या होता है आपको तभी गोली चलानी पड़ती है ज सिर्फ पांच गोली बंदे को लग रहे है यार कुछ नहीं होगा गलत सीन होंगे वहाँ पे क्यार एमफोर मैंने रखी रखी अपने साथ था ना क्योंकि सही है यार मतलब प्री फायर के लिए कोई तो गयनों नी चीए और आगे एक गाड़ी दित्तिया में और यहां पे हमारे भाई एक गाड़ी में बैठे बंदे को बहुत लो कर देते हैं फिर मैं अपना आके मूँ दिखा के भाई या एमफोर चिपका देता हूँ एक आध गोली लगती है और पेटी बन जाती है इस बंदे की अपने को किल मिल चुकी है लेकिन इसका टीमेट इधर ही कहीं आके भग चुका है भाई उसने गाड़ी कब वहाँ पे गुसा दी हमें पता भी नी चला मुझे लगा था आगे भगेगा लेकिन पीछे देखते तो गाड़ी उस बंदे की वहीं पे रुकी पड़ी है तो देखो वो जो गर्राज है भाईया उसी के अंदर ब पताए मेरे नेट कितने सस्ते हैं तो नेट करने के बाद भी मैं कुछ भी नहीं उखाड़ पाता कुछ भी नहीं उखाड़ पाता और मेरा ये सस्ता नेट देके हमारे टिमेड भाई भी बिल्कुल पागल टैप हो जाते कि भाई कैसे कोई इतना सस्ता नेट कर सकता है खेर इसे उजी से ही पिलना पड़ेगा और एक और बात ये है कि यार उजी वन वर्सिस वन के लिए बहुत बढ़िया है अगर आप अपना सप्रेव अगेरा कता इस घर भयंकर वाला समाल लेते हो तो आप दो बंदे पेल दोगे ठीक है तीन भी अगर तब पेल सकते हो जब लोगों की हेल्थ कम हो क्यूंकि देखो इस बंदे को मैंने पेला ठीक है मेरे खिल से सारी गोली मैंने लगाई उसके भलाई पाउपू मैं लगी हो लेकिन हाँ सारी की सारी गोली लगी जहां तक मुझे पता है और उसको पेलने के बाद उसकी पेटी बनने के बाद मेरे पे सिर्फ तीन गोली बाकी थी तो यह यार देखो अगर उन में से भी मैं प्री फायर करता तो शायद ही वो बंदा ठिलता खैर जो भी हो अपन इधार आते हैं देखते कि यार डिरॉप में कुछ खतरनाक मिल जाए AUG होती है जो की काफी बढ़िया गने लेकिन यार उसका रिलोड टाइम भाई पूछो मत मतलब इतने देर में आप किचन में जाके हलवा बनाके खालोगे तब जाके गन रिलोड होती है ठीक है यह कुछ ज़्याद है यूग है लेकिन हायर टाइम लगता है तो जाना ही पड़ेगा इधर की साइड और इतने में ही हमें बन्दे दिखते हैं यहाँ पे अब उस गाड़ी में मेरे ख्याल से चार बन्दे होते तो मैं बोलतो भाईया भग लो यहाँ से और हम फिर भी फज जाते हैं मतलब हम गाड़ी वालों से बचने के लिए इधर आए और इधर पूरी सुकौड बैटी पड़ी है यहाँ पे अब यहाँ पे हमारे भाई पूरी जान लगा के चिलाते हैं मैं सुनता नी ठीक है जैसी चिलाने की आवाज आती है जैसी आवाज बढ़ती है मैं बोलतो यार जो भी एक गलते भग लो यहाँ से तो मैं पीछे आता हूँ और दिवार के कवर में आने के बाद भी गोली लग रही है खेर उसकी बात नहीं करेंगे यार क्योंकि क्या फाइद है यार बबजी तो बीजी है कपड़े बुनने में अब यह जो साक में बनदा होता है यार पहले तो सई था है क्योंकि हमें पता नहीं था वो वहाँ पर है लेकिन यार जैसी पता चलता है वो तब भी अंदर रहा तो उसका ठिलना तई हो चुका था कते मोली मूली जलती बोतल में आग फेकता हूँ वहाँ पे वो बाहर आता है कते उजी पेल देता हूँ तो हाँ उसकी पेटी बन चुकी है अभी भी तीन बंदे बाकी है क्योंकि यार फुटी स्टेप जो आ रहे है न यार बहुती जादा दवाक आ रहे हैं तो देखो अब मैं बोलतो यार नेट करने का तो मन नहीं कर रहा है लेकिन हमारे भाई बोलते यार कर ले क्या पता कुछ फट जाए अना क्योंकि यार गलती तो होती रहती है जिंदगी में क्या पता पबजी में भी हो जाए गलती और गलती से नेट फट जाए तो मैं बोलता तो ठीक यार फेक देता हूँ एक उपर और यहां पर मैं बहुत ही खुस हो जाता हूँ मतलब एक तो मेरा नेट फटा और उसके साथ बंदा भी ठिल गया और यह पता नहीं क्या ही हील कर रहे होते तो इन दोनों की पेटी बना दी अब एक बंदा आगे बाकी है और आखिर कार फाइनली यह बंदा ठिली जाता है मतलब पहले इसे क्या-क्या नहीं पटका है मैंने इसे पेलने के लिए उजी की सारी गोलिया चला दी है थोड़ी सी बाकी थी M4 से प्रीफायर दिया यार क्या-क्या नहीं किया लेकिन आखिर कार बंदा ठिल जाता है लेकिन भाई खतरनाक बंदा होता है यार जाते-जाते डेमेज दे गया लेकिन कोई नहीं मतलब देखो यार लूट की कमी है नहीं यह हरी पेटिया इतनी सारी पढ़ी है यहां पे कि जन्मो जन्मो तक लूट सकता हूँ यहां पे मैं तो जो भी बची कुछी लूट होती है मैं उठा लेता हूँ अब देखो यार, उजी बढ़िया गन है, बहुत ही बढ़िया, दो चीजों की गलती हो रही है, यहाँ पर कि भईया, M.O. मो के चक्कर पड़ रहे हैं, कते ही, कम पड़ रही M.O. और दूसरी चीज, यार, कि मुझे AWM मिलती है, अब कोई बंदा कैसे अपमान कर सकता है, AWM क मतलब कई पे नहीं चलाऊंगा, मैं किसी को नहीं पेलूंगा, इसको इससे लेकर, लेकिन यार, देखो, AWM अगर आप छोड़ते हो, तो यार, अपने रिसक में छोड़ना, क्योंकि जब भी मैं AWM और गुरूजा चोड़ता हूं, मेरे साथ गलत सीन होते, भईया, पाप च रहेगा, इतनी तगडी भी नहीं है, अपनी किसमात, तो देखो, उपर से बंदे भगते वे, दिखते हैं, मतलब दिखे हुते यार, आते वे, लेकिन मैं पेल किसी को नहीं पाता, ख्यार, यहां पे मैं बस इंतिजार कर रहा होता हूं की, जोन हमें धोका दे, और यार, ज बचे बाकी के दो, मतलब अब देखो, यार, कहा हूंगे, आगे से भी गोली-गाली चलेगी अभी, तो हां उधर पे ही बंदे बैठे हूंगे, जोन में साप सुबन रखे हूंगे, तो मैं बस इंते जार कर रहा हूं की, यार, कोई दिख जाए मुझे, और कोई नहीं दिखाता यहां पे, हेड़ सोट उसे लगा नहीं, बोडी सोट से कद्दू कुछ नहीं उखरता उसका, तो दुबारा मुझे एक बंदा दिखेगा हा न, समोक वागेरा भी हुआ है आगे, तो पेलते हैं, कोशिस करते हैं पेलने की अब देखो, यहां पे समोक भी हो रखा है, गोली भी धेड़ पैड चल रही है, बंदे भी ठिल रहे हैं, लेकिन मुझे कद्दू कोई नहीं दिख रहा है, यार मतलब पूरी जान लगाते ताउ में देखने के लिए, लेकिन बंदा दिखे नहीं देता और आखिरकार जब एक बंदा दिखता है, जब मैं उसे पत्ते में एज़स्ट करके पेलता हूँ, वो ठिल के नहीं देता अना उपर से जोन ने भी धोका दे दिया है, जैसा कि मैंने बोला है ताइम टाइम की बात है, थुरे टाइम बात जोन धोका दे ही देगा तो जोन भी अपने पे नहीं है, अपन पे भाईया कदू कुछ नहीं बचाए यहाँ पे जोन के नाम पे, तो हम बोलते भाईया रस करदो चाहे जो भी हो, और जहां तक मुझे पता है बंदे लेफ्ट में है उपर की साइड, लेकिन मैं गलत हुताओं और तयार हो जाओ क्योंकि असली गलत सी न, यह हैं अरे भाईया किधर जाना है भाई इतने जोस में किधर, किस बात का जोस था यह मतलब वो बंदा देखता है कि यहाँ पे हम गोली बारी चला रहे हैं वो भाई थर्ड पार्टी करने के लिए इस कदर थर्ड पार्टी करता है कि भाई बगगी के साथ वो भी जोन के बाहर जाता है, हवा में उड़ते वे जाता है मतलब मैं देख रहा हुता हूँ मैं दिमाग में सोच चल रहा हुता है कि भाई ये क्या है और ये क्यूं है ठीक है एक टाइम के लिए तो भाई मुझे लगा था भाई ये कता कि थर्ड पाटी करने आएंगे अब थिला के रख देंगे लेकिन यार उसकी बगई भी बाहर जाती है जोन के वो भी जोन के बाहर सीधा नौक होता है और देखो हम इतने धीट इंसाने की भाईया पेल के तो रहेंगे चाहे कुछ भी हो जाए तो जोन के बाहर भी उसकी पेटी वनाई और उसका teammate पीछे से आ रहा होता है अच्छा वह उसके साथ नहीं था उसका teammate मतलब वो दोनों के दोनों जोन से ठिल जाते कते गलती सीन हो जाते तो बस भाई लो ग्यार आज के वीडियो में इतना ही बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए जाते जाते लाइक के बटन को पेलना मत भूलना है यार मतलब उजी के स्प्रे के लिए और बगई ये बंगी वाले बंदे के लिए एक लाइक पेल दो मतलब भाई पूरे जोस में आय थे यार एक टाइम के लिए टाइगर सीरॉप भी फेले यार इस चीज के पीछे मतलब क्या ही बंदा था भाई ये खतरनाक बहुत इसे वह या पिच्चर पुच्चर में डाल दो कता ही बिल्कुल हवा में उडाने इसे जाके खेर आज की विडियो में इत डिस्क्रिप्शन में होगी बिल्कुल टोप में तो कल मिलते हैं भाई लोग यार बाई बाई प्रम पाई लोग ऑजल सकतार पाई पुच्चर प्रम वच्चर को आपे लोग बाई खेर आजा प्रम को लोगए प्रम को झाल है कर दो यार स्का रया आजा है